पश्चिम बंगाल में विधान सभाचनाव के नजदीक आते ही हिंसा की घटनाओं में इजाफा हो गया है राज्य में कई बीजेपी कारेक करताओं की हत्याओं के बाद गुरुवार को भारतिय जिन्ता पार्टी के राष्ट्र अध्यक्ष जेपी नड़्डा के काफिले पर हमला हुआ अब राज्यपाल जगदीब धनकड ने कहा है कि मुख्य मंतरी ममता बेनर जी को संविधान का पालन करना होगा राज्यपाल के बयान के बाद अशंकाएं उठ रही है कि क्या चुनाव से पहले ही बंगाल में राष्ट्रपती शासन लगाया जाएगा इसके पीछे एक वज़ा यह भी है क्योंकि ग्रह मंतराले ने शुक्रवार को पश्चिम बंगाल के डीजेपी और मुख्य सचीव को कानून विवस्ता को लेकर समन भेजा है नड़ा के काफिले पर हमले के संदर्ब में राज्यपाल जगदीब धनकड ने कहा पश्चिम बंगाल में दिन बर दिन कानून विवस्ता किस्ती दी बिगरती ही जा रही है राज्य में भीतरी और बाहरी का खतरनाक खेल चल रहा है उन्होंने मम्ता सरकार पर आरोप लगाते हुए कहा कि पश्चिम बंगाल में कानून का उलंगन करने वालों को पुलीस और प्रशासन का संरक्षन मिला हुआ है उन्होंने आगे कहा कि मम्ता बेनर्जी को कल दिये गए अपने बयान को लेकर माफी माँगनी चाहिए ममता बेनरजी ने कहा था कि बीजेपी के पास कोई और काम नहीं है कई बार ग्रह मंत्री यहां होते हैं जब वह नहीं होते तो कोई चड़ा नड़ा फड़ा यहां होते हैं जब उनके पास रैलियों में लोग नहीं होते हैं तो वो अपने कारेकरताओं को नोटंगी करने की लिए कहते हैं पश्यम बंगाल में कोलकता से दक्षिन 24 परगना जिले में जाने के दौरान डाइमेंड हार्बर इलाके में भाचपा के राश्य अध्यक्ष जेपी नड़ा के काफिले पर गुरुवार को पत्थर फेंके गए पत्थराओं की घटना में पाटी के राश्य महाशचीव केलाश विजे वरगे की कार में तोड़ फोड की गई थी पश्यम बंगाल बीजेपी प्रमुख दिलिप घोश ने बताया था डाइमेंड हार्बर की हमारी यात्रा के समय त्रीन मुल्क कॉंग्रेस के समर्थकों ने रास्ता अवरुद कर दिया और नड़ा के वाहन तता दूसरी गाड़ियों पर पत्थर फेंके यह त्रीन मुल्क